Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। आपका स्वागत करते हैं आपका अपने यूट्यूब चैनल SKM study पे। और आप सबसे पहले जाके Telegram Join करिए, फ्री में नोट्स मिलता है टेलीग्राम पे। टेलीग्राम का नाम क्या है? SKM study, link in the description box. साथ ही साथ आप हमारे इस यूट्यूब चैनल SKM study को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए, ये आपका ही चैनल है। और आज का जो वीडियो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आप मैं बताऊंगा इसमें आपके लिए कि 12th English की तैयारी आखिरकार आप कैसे करेंगे, कैसे आप 100 में 100 नंबर स्कोर कर पाएंगे, वो भी बिना किसी भी टेंशन के। तो बहुत ही प्यारा सा टिप्स यहाँ पे दूंगा, बस ये इस टिप्स को आपको फॉलो करना है, आप ये 100 में 100 पूरा स्कोर कर पाएंगे बिना किसी भी टेंशन के, ठीक है ना। तो आज का वीडियो लाइक टारगेट केवल केवल 1000 वीडियो लाइक टारगेट हम रखते हैं और मैं आशा करता हूं कि आप लोग 1000 वीडियो लाइक ज़रूर से ज़रूर करवा देंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे हम लोग सिलेबस के बारे में। तो जो सिलेबस है इस बार न्यू सिलेबस आपका जारी किया गया है। पिछले साल यानी 2000 आपके 21 में ही सिलेबस को नया जोड़ा गया था। तो अब सन 2022-23 यानी कि 23 की जब यूपी बोर्ड परीक्षा होगी तो उसमें भी ये सिलेबस पूछा जाएगा। इस बार सिलेबस आपका 100% आएगा। पिछले बार सिलेबस में 30% की कटौती थी, बट इस बार किसी भी प्रकार की कटौती नहीं होगी, पूरा का पूरा सिलेबस उम्मीद है कि पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपका सेक्शन ए रीडिंग होगा। तो आपका इसमें क्या होगा, आपको पता है, इसी को पढ़ के आपको आंसर देना होगा। तो जो रीडिंग वाला होगा आप ऐसे ही आराम से 12 नंबर छाप के आएंगे। वो कैसे? क्योंकि आपको इसी पैसेज को रीड करके ही आपको इन सब का आंसर देना होगा। क्या करना होगा? आंसर देना होगा। तो जाहिर सी बात है आप इसी को पढ़ के आप इसका आंसर देंगे तो आपको आंसर इसी के अंदर लिखा हुआ है, तो आप ये 12 नंबर आसानी से स्कोर कर लेंगे और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको क्या करना है, जो पैसेज हो जो आपकी किताब में दिया गया है चैप्टर, उन सबको एक बार आप पढ़ लीजिएगा। बाकी आप उत्तर निकालना थोड़ा सीख लीजिएगा, उसका आंसर फाइंड करना क्वेश्चन में सीख लीजिएगा पैसेज में से, बस काम खत्म। जैसे यहाँ पे दिया है when is the real man discovered, तो यहाँ पे दिया है इट इज ओनली अंडर आपका एडवर्स, फिर यहाँ पे दिया that the real man is discovered, तो इसका आंसर आपका यही होगा। क्लियर है? बस तो 12 नंबर आप ऐसी छाप लेंगे नहीं। अगला है यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, इसी से दिया हुआ है, तीन नंबर और दिया है, यानी कि पंद्रह नंबर आपका पैसे से मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे तीन प्रश्न अलग से दिए हैं आपके, एक एक अंक के हैं, तो ये सारे सारे आपका इसी से दिया गया है। फिर आपका आएगा सेक्शन बी यानी कि राइटिंग। अब राइटिंग में देखिएगा यहाँ पे सबसे पहले आएगा आर्टिकल लिखने के लिए। क्या आएगा? आर्टिकल लिखने के लिए आएगा। जैसे दे देगा कि योर विजन इन लाइफ, यानी कि आपका विजन क्या है अपने जीवन में, आपके जीवन में आपका विजन क्या है, तो ये डायरेक्ट और डायरेक्ट दस नंबर का आपको आएगा। और आपको वीडियो मिल जाएगा SKM study पे कि आर्टिकल सबसे बेहतरीन तरीके से कैसे लिखिए, कौन कौन से तीन ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं जो कि आपके यूपी बोर्ड परीक्षा 2022 में पूछे ही जाएंगे, 23 में पूछे ही जाएंगे। तो वो सब आर्टिकल आपके यूट्यूब पे मिल जाएगा। साथ ही साथ मैंने वेबसाइट पर भी इसको प्रोवाइड कर रखा है। उसके बाद दस नंबर आपको फ्री में, बिल्कुल और बिल्कुल फ्री में लेटर लिखने के लिए मिल जाएगा। जी हाँ, लेटर पर आधारित दस नंबर मिल जाएगा, यानी कि पंद्रह और दस कितना हो गया आपका, पंद्रह दस पच्चीस और दस, पैंतीस नंबर बिल्कुल और बिल्कुल आपको फ्री में मिलेगा। तो पैंतीस नंबर सौ में पैंतीस नंबर आपको स्कोर करने का तरीका क्या है फ्री में, तो ये तो आपका एकदम फिक्स ही रहेगा कि आर्टिकल पूछा जाएगा, आपका लेटर राइटिंग आपका फिक्स है पूछा ही जाएगा, उसके बाद आपका रीडिंग में पैसेज पूछा ही जाएगा। फिर आपका सेक्शन सी स्टार्ट होगा आपका ग्रामर, और ग्रामर में आप जैसे कि एडम्स फ्रेजेस बनेंगे, ठीक है, एंटोनिम सिनोनिम्स बनेंगे, तो ये सब आपके पूछे जाएंगे एक एक नंबर के। फिर वहीं पे डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच पूछा जाएगा, फिर वहाँ पे passive voice, active voice, complex sentence, तो ये ग्रामर से के जो पोर्शन है वो ज़रूर से ज़रूर बनेंगे। आप कहेंगे सर हम तैयारी कैसे करें, तो उसको अभी हम लास्ट में बताते हैं आपको। फिर यहाँ पे English पैसेज यानी कि ट्रांसलेट करने के लिए पूछा जाएगा पाँच पाँच नंबर का। तो ये देखिए पेपर रहा, कुछ इस प्रकार से आपका पेपर रहेगा। सेंट्रल आइडिया फिक्स ही है कि चार नंबर का भैया आपका सेंट्रल आइडिया आपका पूछा ही पूछा जाएगा, इसको कोई छीन नहीं सकता आपका चार नंबर। तो इसको तो आप सेंट्रल आइडिया को जरूर से जरूर तैयार कर लें, कोशिश करें कि पूरा आप सेंट्रल आइडिया जो भी इंपॉर्टेंट है उसको आप तैयार कर लें, जैसे कि my mother at sixty six, a thing of beauty, keeping quiet, तो ये तो आपका पूछा ही जाता है और इसमें कोई ना कोई एक पूछा जाएगा। तो आप केवल तीन चार तैयार कर लीजिए, इतने में आपका काम हो जाएगा, फिर ज़्यादा आपको लिखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम बात करेंगे कि आप आखिरकार तैयारी कैसे करें। देखिए इसमें आपको कुछ करना नहीं है, इसको त-, अगर आप तैयार करना चाहते हैं कि class 12 English की, तो इसमें कुछ करना नहीं है। सबसे पहले क्या करना है कि आप एक पैसेज तैयार कर लेंगे। क्या कर तैयार कर लेंगे, पैसेज आपको तैयार कर लेना है, लेकिन इसको तैयार ना करें क्योंकि ये पढ़ के आप आंसर दे सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लें तैयारी कैसे करनी। देखिए आपके पास ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, आप मैथ के लिए देंगे, मान लीजिए बायोलॉजी बायोलॉजी में देंगे। यदि आप आर्ट से हैं तो इसमें भी तो English आएगा ही देंगे, ठीक है ना। हिंदी के लिए टाइम देंगे, फिजिक्स के लिए टाइम देंगे, केमिस्ट्री के लिए टाइम देंगे, यानी कि आप हर एक सब्जेक्ट के लिए टाइम देंगे। लेकिन जो English है ना, English आपको केवल डेली आपको एक घंटे देना है। कितने? केवल केवल आपको एक घंटे देने की ज़रूरत है, इससे ज़्यादा आपको देने की ज़रूरत है ही नहीं English को। यदि आप ये केवल एक घंटे मात्र दे देंगे ना, तो आप जो ये सौ में सौ है, सौ में सौ स्कोर कर सकते हैं। अब एक घंटे में कैसे करेंगे? देखिए आपके तीन सेक्शन रहेंगे, एक रीडिंग रहेगा, एक रीडिंग रहेगा, एक आपका राइटिंग रहेगा। क्या रहेगा? राइटिंग रहेगा, ठीक है ना, और एक आपका ग्रामर रहेगा। क्या रहेगा? ग्रामर रहेगा। तो आप रीडिंग पे आप मान लीजिए आधा घंटा दे दीजिए, ठीक है ना। राइटिंग, लेटर राइटिंग, आर्टिकल, ये तो आप बोर्ड परीक्षा के समय ही पढ़ सकते हैं ना। जैसे कि लेटर इस पे आ जाएगा कि चलिए भैया लेटर लिखिए, हाँ, या फिर आपका आर्टिकल दे देगा कि भैया चलिए बताइए आर्टिकल आपको लिखना ही लिखना है। तो आर्टिकल और लेटर ये पूरे पूरे आपके फिक्स नंबर दिलाएंगे, ये आपको पूरा फिक्स नंबर दिलाएंगे। लेटर दस नंबर का है तो दस नंबर आपको फिक्स दिलाएगा, आर्टिकल दस नंबर का है तो दस नंबर फिक्स दिलाएगा, पैसेज आपका आएगा रीडिंग तो आपका ये पंद्रह नंबर फिक्स है तो फिक्स दिलाएगा। तो कहीं ना कहीं ये जो आपका पैंतीस नंबर है टोटल, ये पूरा पूरा फिक्स है कि सौ में से ये आपका पैंतीस फिक्स है। जैसे सेंट्रल आइडिया भी फिक्स रहेगा कि किसी एक चैप्टर का ही आएगा, तो सेंट्रल आइडिया भी जोड़ेंगे टोटल अगर देखें तो आपका चालीस नंबर ये फिक्स रहेगा दिलाने के लिए। अब पास मार्का के लिए केवल केवल चालीस नंबर ही तो चाहिए ना, चालीस नंबर आप पा गए तो आप तो पास कहीं ना कहीं हो ही गए। बस आपको पास नहीं होना है, आपको परसेंटेज गेन करना है कि मुझे 95 चाहिए। अगर 95 चाहिए तो आपको एक्स्ट्रा टाइम यानी कि जो आपके पास अलग से समय होगा उसको तो देना होगा ना। तो आप अगर एक घंटे भी डेली देंगे आप English में तो आपके पास अभी बहुत टाइम है। अभी आपके पास छः से सात महीने का टाइम है, फरवरी मार्च में एग्ज़ाम होगा, तो आराम से आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आपको कुछ करना नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा आप टाइम निकालिए। और हाँ, English का जो ये पेपर है इसको आप ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये न्यू सिलेबस पर आधारित पेपर है और इससे प्रश्न ज़रूर से ज़रूर बनेंगे। मान लीजिए पेपर नहीं तो कमेंट कीजिए, मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा इसका Pdf, जाके वहाँ से आप तैयारी कर लीजिएगा। और हाँ, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।